बिहार के पैक्स अध्यक्ष का काम क्या होता है? अगर आप बिहार के पैक्स अध्यक्ष का काम जानते होंगे तो आपको पता है कि ये भाई साहब लोग करोड़ करोड़ रुपया का लूट करता है और किसी को मालूम तक नहीं चलता है। मेरे साथ धर्मेंद्र जी बैठे हैं। धर्मेंद्र जी आते हैं केशोपुर से और केशोपुर का पैक्स अध्यक्ष नालंदा जिला में पड़ता है। नालंदा जिला का केशोपुर के पैक्स अध्यक्ष साहब ने क्या क्या किया है, इसका कारनामा हमने आपको छह महीने पहले बताया था। केशोपुर के पैक्स अध्यक्ष साहब क्या करते हैं कि फर्जी किसानों का नाम लिखते हैं लिखते हैं कि उनसे उन्होंने चावल खरीदा, अन्न खरीदा और वो सारा पैसा घपला कर जाते हैं। पचास लाख से करोड़ रुपया का उदाहरण इनके पास है और मेरे पास जो एक कागज रखा हुआ है ये इस बात का सबूत है। कागज भी आपको स्क्रीन पर चलाकर दिखा देंगे, लेकिन ये सिर्फ बिहार के नालंदा के केशोपुर की स्थिति नहीं है, बिहार के हर जिले के हर पैक्स अध्यक्ष की यही स्थिति है। ये लोग गलत किसानों का नाम लिखते हैं, अनाज बिक्री दिखाते हैं, लेकिन असलियत ये होता है कि ये लोग कहीं बाहर से अनाज खरीदते हैं और उस पर करोड़ों रुपए का गबन करते हैं। केशोपुर के पैक्स अध्यक्ष साहब ने अपने परिवार वालों का नाम लिख दिया है और उसके बाद ये दिखाया है कि कैसे उन्होंने अनाज की खरीदी की, लेकिन असलियत यह है कि उन्होंने अनाज खरीदा ही नहीं है। झूठा नाम दिखाकर बाहर से अनाज खरीदकर बहुत ढकोसला किया है उन्होंने। पिछले बार हमने आपको बताया था कि भाई साहब लगे हुए हैं इस काम में और इस बार धर्मेंद्र जी सबूत के साथ आए हैं। सबूत क्या है? सबूत ये कि जिन किसानों का नाम केशोपुर के अध्यक्ष साहब ने मेंशन किया है वो किसान नाबालिग हैं। सबूत ये है कि यहां पर अंकित राज लिखा हुआ है, जो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अंकित राज का जन्म हुआ 2005 में, अभी चल रहा है 2022, मतलब कितना हुआ? सत्रह साल। सत्रह साल का अंकित राज बहुत बड़ा किसान है और केशोपुर के पैक्स अध्यक्ष साहब को अनाज बेचता भी है। अब ऐसा ऐसा इतना झूठ है कि आप सुनकर पागल हो जाएंगे। इन्होंने मुख्यमंत्री जी को तक को पत्र लिखा हुआ है और इसके बाद जो प्रखंड के पदाधिकारी हैं, कार्यालय प्रखंड पदाधिकारी, उन्होंने जिला सहकारिता पदाधिकारी को जांच लिखा है और लिखा है कि हमने जांच किया लेकिन केशोपुर के पैक्स अध्यक्ष साहब बिल्कुल सही तरीके से सब काम कर रहे थे। मतलब कि जो ये प्रखंड पदाधिकारी साहब हैं ये भी मैनेज हो गए हैं और ये सब खेल चलते रहता है और सारे पैक्स अध्यक्ष यही खेल करते हैं। अब लौटते हैं धर्मेंद्र जी के पास। पूरा प्रूफ मिल गया अब आपको कि जो किसानों का नाम लिखा हुआ है वो झूठा है, फिर भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है,
जी। जी। नहीं, कोई कार्रवाई नहीं सर। आज 2021 2020-21 का मामला है और 22-23 चल रहा है।
खत्म होने वाला है।
जी, लेकिन अब तक इस पर कार्रवाई शून्य है और जांच के नाम पर जांच प्रतिवेदन को देखने से स्पष्ट होता है कि प्रखंड प्रसार सहकारिता सहकारिता पदा, पदाधिकारी एकंगर शाह और जिला सहकारिता पदाधिकारी नालंदा के द्वारा ये सब नीपापोती किया जा रहा है।
कैसे कैसे घोटाला हुआ और अब तक क्या मालूम चला आपको?
सर, मामला 2020-21 का है, जब गांव पंचायत के लोग को धान जब पैक्स अध्यक्ष के पास अपने धान बिक्री के लिए जाते थे तो उनको ये बताया जाता था कि मतलब कि जो हमको लक्ष्य दिया गया है वो मतलब कि लक्ष्य पूरा हो चुका है, तो
गांव के किसान जब पैक्स अध्यक्ष के पास अपना धान बेचने जाते थे तो पैक्स अध्यक्ष बोलते थे कि जितना हमको खरीदना है हम खरीद चुके हैं, ठीक ठीक है।
लक्ष्य पूरा हो चुका है। फिर हमने सोचा कि लक्ष्य इन्होंने पूरा कैसे किया, तो इसके वेबसाइट पर हमने जाकर देखा कि इन्होंने अपने परिवार परिवार के सदस्य पोता पोती बेटा बहू एवं अन्य नाबालिग के लोगों के नाम पर बहुत सारे मतलब कि ऐसे ही फर्जी गैर रैयत किसान बना करके उन, उनके नाम पर धान धान अधिप्राप्ति इन्होंने दिखा दिया ऑन पेपर। फिर ये लोग क्या करते हैं कि जब उसके अकाउंट पे पैसा जाता है उससे निकाल करके ये लोग भौतिक रूप से मतलब कि बाजार से सस्ते दर पर धान को खरीद करके ये लोग स्टॉक को अपना भौतिक रूप से सत्यापित हाँ सत्यापित करा देते।
मेंटेन कर देते हैं। मतलब कि मतलब जो पैक्स अध्यक्ष साहब हैं वो अपने परिवार वालों को किसान दिखाते हैं और दिखाते हैं कि उनसे वो खरीद लिए हैं धान, लेकिन असलियत ये है कि वो सिर्फ नाम लिखने के लिए है ये धान खरीदते हैं बाजार से और दिखा देते हैं कि कोटा हम पूरा कर लिए।
जी बस जी जी। इसके बाद ये खेला बरसों से चला आ रहा है। जब किसानों को परेशानी हुई तो हम इसके तह तक गए, उसके वेबसाइट पर गए, मतलब कि सूची किसानों द्वारा मतलब कि जो पैक्स अध्यक्ष ने सूची बना के भेजा था विभाग को, तो आजकल तो ऑनलाइन है, उसको देखा तो लगा कि ये तो बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा है, ये वर्षों से होता चला आ रहा था। तो इसको देखे, आज देख रहे हैं तो सब नाबालिग बच्चा है, उनका पोता पोती नाबालिग है, जो वहाँ के वार्ड सदस्य जो सिग्नेचर करता था उसका बेटा तो और पंद्रह साल में धान बेचा है, बताइए।
पंद्रह साल में कोई धान कैसे बेच सकता है?
हाँ, अब तो हम पेपर दिखा रहे हैं बॉस।
तो जब प्रूफ है आपके पास, और ये बात सही भी है, इन्होंने क्या किया है कि जो अंकित राज नाम के बच्चे से धान खरीदे हैं पैक्स अध्यक्ष साहब, इन्होंने उसके स्कूल से निकाल लिया है आरटीआई के थ्रू कि कितने साल का है। तब जब प्रूफ है तब एक्शन काहे नहीं हो रहा?
अब तो इसके लिए तो जिला सहकारिता पदाधिकारी बताएंगे कि हाँ एक्शन क्यों नहीं हो रहा है।
तो ये जो, ये, ये जो है प्रखंड सहकारिता पदाधिकारी, ये तो जांच करके लिखे हैं कि सब कुछ सही पाया गया है।
हम तो दिखा रहे हैं बॉस, मतलब कि लोग बच रहे हैं। लगातार हम आरटीआई के द्वारा इनके मतलब कि कारनामों को उजागर कर रहे हैं।
हाँ,
इधर देख रहे हैं कि मतलब कि इनका अंकेक्षण रिपोर्ट भी हमने आरटीआई से मंगवाया, देख रहे हैं वहाँ भी करोड़ों का गबन है।
कितना घोटाला होगा लमसम?
वहाँ करीबन तो एक करोड़ से ऊपर का सर मामला है।
सिर्फ एक वित्त वर्ष में, एक वित्तीय वर्ष में, एक बीस इक्कीस में।
ये एक हाँ बीस इक्कीस में वो तो मतलब कि यदि पेपर भी मेंटेन कर देते हैं तो आज तक एक पैक्स में एक करोड़ का मतलब कि ऑन पेपर भी है।
हाँ।
उन्होंने मतलब कि राइस मिल लगवाया, कंपोजिट यूनिट लगवाया, गोदाम बनाया। आप अंकेक्षण रिपोर्ट हमारे पास है, आप देख सकते हैं। उसका जो भी मतलब कि लोन दिया गया कोऑपरेटिव के द्वारा, समिति को जो भी लोन दिया गया, आज तक उसका पच्चीस दस परसेंट भी भुगतान नहीं किया गया है। आई लोग करोड़ जो राइस मिल से, गोदाम से जो करोड़ों कमाते हैं, उससे मतलब कि दो दो को पटना में बड़ा बड़ा मकान खड़ा कर लिए और आज तक उसका दस परसेंट कल कल के डेट में ये चुनाव हार जाते हैं, या मतलब कि ऐसा नहीं कहना चाहिए, इस दुनिया में नहीं रहते हैं, तो पैक्स का क्या होगा? जो करोड़ों का लोन है उसका भुगतान कौन करेगा? इस पर अधिकारी क्यों आंख बंद किए हुए हैं?
तो इस, इसका मतलब ये सब कुछ खेल सेटिंग से हो रहा है, सबको पैसा मिल रहा है, जिला सहकारिता पदाधिकारी को भी, कार्यालय प्रखंड पदाधिकारी सबको मिल रहा है।
हाँ, ये सब सारा सेटिंग से हो रहा है कोऑपरेटिव में। ये यदि पदाधिकारी लोग इतना पैक्स अध्यक्ष को छूट दिए हुए हैं, तो हम तो मुख्यमंत्री जी से निवेदन करेंगे कि सहकारिता विभाग को ही बंद कर देना चाहिए। जब इतना खुला छूट लूट लूटने के लिए पैक्स अध्यक्ष को दिए हुए हैं, तो इतना सारे पदाधिकारी को क्यों बिठाए हुए हैं? जनता के टैक्स से उनको वेतन दिया जा रहा है, इसके बावजूद वो लोग निगरानी नहीं कर रहे हैं। समिति को इतना इतना घाटा पहुंचाया जा रहा है और हेरा फेरी करके वो एक एक वर्ष में एक आध करोड़ रुपया कमाते हैं वो लोग।
एक वर्ष में एक आध करोड़,
हाँ, एक करोड़ हमारे जो पैक्स अध्यक्ष है, एक वर्ष में बीस इक्कीस का हम आंकड़ा आपको दिखा रहे हैं, उस साल उन्होंने एक करोड़ रुपया का हेरा फेरी किया है।
और ये सब प्रूफ है आपके पास कि जो किसानों का नाम लिखा है वो तो बच्चा है, 2005 में उसका जन्म हुआ है, फिर भी कोई एक्शन नहीं हो रहा है।
जी, कोई एक्शन नहीं।
आपने मुख्यमंत्री तक को पत्र लिखा, इन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है, देखिए आप पढ़ देते हैं, ये मुख्यमंत्री जी को पत्र लिखा हुआ है, मान्यवर उप, उपयुक्त मनमानी की वजह से गंगरसराय प्रखंड के हजारों किसानों को प्रतिवर्ष अपना फसल सस्ते दाम पर बिचौलियों के हाथों बेचने को मजबूर होना पड़ता है। धान अधिप्राप्ति के समय पैक्स एवं व्यापार मंडल को सहकारिता विभाग द्वारा पर्याप्त लक्ष्य दिया जाता है, लेकिन पैक्स व्यापार मंडल अध्यक्ष अपने करीबी नाबालिग सहित लोगों को फर्जी गैर रैयत किसान बनाकर अधिकांश लक्ष्य कागज पर पूरा कर लेते हैं। इन फर्जी किसानों को बीस रुपया क्विंटल का लाभ दिया जाता है, शेष पैसे वापस लेकर अध्यक्ष बिचौलियों से सस्ते दाम पर धान खरीदकर अपना भंडार पूरा करते हैं। मुख्यमंत्री जी को भी आपने पत्र लिखा है, लेकिन कोई अभी तक कुछ नहीं हुआ है,
नहीं, मुझे मालूम हुआ है कि मुख्यमंत्री जी स, स, हाँ शायद मुख्यमंत्री सचिवालय से जांच के लिए मतलब कि लेटर को आगे अग्रसर बढ़ाया गया।
शायद कार्रवाई हो रही है, जांच हो रही है, अब बढ़ाया गया है, लेकिन अब तक कुछ एक्शन नहीं हुआ है।
अभी तक हाँ, अभी तक अभी तक मुझे इतना ही जानकारी है बस कि मुख्यमंत्री सचिवालय से ये आवेदन जांच के लिए भेजा जा चुका है।
पैक्स साहब अध्यक्ष साहब मस्त हैं। चलिए, ये धर्मेंद्र जी थे। ऐसे विवरणों का, ऐसे साक्षात्कारों का होना इसीलिए जरूरी है ताकि आपको मालूम चल सके कि बिहार के पैक्स अध्यक्ष कैसे बर्बाद कर रहे हैं उन किसानों को जो आज बरखा के लिए पागल हुए थे, धान अपना रोप रहे होंगे और उन किसानों का जिनका फसल नहीं बिकता है, सरकारें खरीदती तो हैं, लेकिन ये पैक्स अध्यक्ष क्या करते हैं कि खेल करते हैं। एक साल में एक करोड़, सोचिए कि पांच साल में कितना करोड़, एक करोड़ शायद ही कम बता रहे होंगे। और बिहार के हर पैक्स अध्यक्ष ऐसा करते हैं और सबूत होता है इन सब बातों का। बाकी धर्मेंद्र जी आप आते रहिए, आप इस पर लगे रहिएगा, हम भी आपका साथ देते रहेंगे। हाँ बोलिए।
बॉस, इस, इसको हम अंतिम मुकाम तक पहुंचाएंगे ताकि किसानों को जो सही सही में किसान है, सही मायने में किसानी, खेती किसानी करते हैं, उनके फसल का उचित मूल्य सक, मिल सके। इसी नाते हम इसमें लगे हुए हैं।
चलिए आप लगे रहिए और हम भी लगे रहेंगे। बहरहाल पैक्स के अध्यक्ष जो कारनामा कर रहे हैं वो आपके सामने है। बाकी आप Janta Junction देख रहे थे, मेरा नाम प्रशांत राय है, बहुत बहुत धन्यवाद।